दन के अभाव में जनपत बलिया की बाश्टी थाना छेतर अंतरगत नरायरपु गाउन इवासी मदन राठोर आख में बड़े फोड़े से पिडित अपने बेटे का इलाज नहीं करा पा रहे हैं बड़ा आश्चारिय जनक भी से है कि गोद में तलपते बच्चे को देखकर मा बाप पर क्या बित्ती हो गई गंभीर बीमारी है पैसे का अभाव है बेटे को असाहनिय पीडा जहेलते हुए देखकर पूरा परिवार रो रहा है लेकिन चाह कर भी बेटे को दर्द से छुट कारा नहीं दिला पा रहे हैं पीडित परिवार पर किसी ने दया भी नहीं दिखाई और नाहीं बीधाता को रहम आया नाहीं सिस्टम ने तरस खाया सहायता की उमीद लिए दर्दर की ठोकरे खाने के बाद बेटे को निरासा ही हाथ लगी अब इस परिवार को केवल भगव पर ही उम्मीद बची है वैसे तो अपने आप को समाज सेवी कहने वाले तमाम लोग हैं लेकिन इस पीडित परिवार के तरफ शायद अभी तक किसी समाज सेवी की नजर नहीं पड़ी इस पीडित परिवार के दर्द को देखकर हर किसी का कले जाहिल जाएगा एक कायकरम में पहुँचे योगी सरकार के मंतरी अनेल राजभर से पीडित परिवार ने गुहार लगाई मंतरी जी ने ततकाल कुछ वैस्था तो नहीं किया लेकिन आश्वासन दिया है कि हम पूरी मदद करेंगे पाद में बताएं यह वहां के देखाई बानारस बेचिंग अले जाका अच्छा सब्सक्राइब नायपाल किया है वह बस्ति चब कराएं बानारस भी गहें थे पटना भी गहें थे पटना भी गहें थे भी कि नहीं है भी मैंने जटना चोटा था इतना इतना बड़ा नहीं है यह देखी करकुछी नहीं बोला ता बनारत गयां तो अचिछ ले रहा था वह बोला था नाट रहें दोपालि ऑल्ग कर दर के मारे हमें लोगे कचला है जkt पुली टाइब को हो गया था हम लोग जाने के फुली है तो जहरवाएंगा दिखाएंगा तो सई हो जाएगा उसके बाद हम चला गें कामाने के लिए बारुब चलता है यूपी साथ ने उसके लिए बल्या से बीवेक जैस्वाल की रिपोर्ट प्रमार कि जैस्वाल कामाने कामाने केवाएंगा जाएंगा जाएंगा तो सब्सक्ता है